Radio Khanchi 90.4 FM पर प्रसारित किए जाने वाले विषय वस्तु का सारा क्रेडिट प्रस्तुतकर्ता को दिया जाता है। हमारा मकसद है समाज में ज्ञान एवं सकारात्मकता को आगे बढ़ाना।
रेडियो खांची 90.4 FM हम सबका रेडियो में आपका स्वागत है। मैं doctor Indu Solanki, assistant professor contractual, department of psychology, KO college Gumla, Ranchi university. आज मैं चर्चा करूंगी यूजी सेम सिक्स के सीसी फोर्टीन के यूनिट थ्री के ह्यूमैनिस्टिक थेरेपी पर या मानववादी मानवतावादी चिकित्सा। ह्यूमैनिस्टिक थेरेपी या मानवतावादी चिकित्सा एक सूझ केंद्रित चिकित्सा है जो यह मानता है कि व्यक्ति की आवश्यकता तथा प्रेरणा के स्तर में वृद्धि करके उसके असामान्य व्यवहार का उपचार किया जा सकता है। यह चिकित्सा पद्धति व्यक्ति को एक क्रिएटिव और निरंतर आगे बढ़ने वाला प्राणी के रूप में देखता है और व्यक्ति के भीतर छुपे पोटेंशियल्स, उसकी कैपेबिलिटीज का उसे अनुभव कराकर उसके व्यवहार का चेतन रूप से मार्ग निर्देशन भी कराता है। मानवतावादी चिकित्सा इस सिद्धांत पर आधारित है कि मनुष्य अच्छे हैं और स्वयं के निर्णय लेने की शक्ति रखते हैं। इस चिकित्सा को हम पॉइंट बाय पॉइंट समझते हैं। पहला पॉइंट है, यह चिकित्सा सकारात्मक लक्षणों पर ध्यान देता है। यहाँ चिकित्सक क्लाइंट के नकारात्मक पहलुओं पर ध्यान देने के बजाय स्वस्थ व्यवहार विकसित करने में उसका मार्गदर्शन करते हैं। दूसरा, यह चिकित्सा व्यक्तिगत अंतर्ज्ञान पर ध्यान देता है। यह चिकित्सा यह मानता है कि व्यक्ति के पास बुद्धि है और वह अपनी समस्याओं से निपटने के लिए ज्ञान प्राप्त कर सकता है। चिकित्सक का काम मानसिक स्वास्थ्य की चुनौतियों के उत्तर खोजने में सहायता करना है। क्लाइंट इन निर्णयों को अपने ज्ञान और सही गलत के समझ के आधार पर एक्सेप्ट करता है। तीसरा पॉइंट है, अपनी आवश्यकताओं को पूरा करने पर ध्यान देना। मानवतावादी चिकित्सक क्लाइंट का मार्गदर्शन करते हैं क्योंकि क्लाइंट को पता है कि उसकी आवश्यकता क्या है, उसकी कौन सी ज़रूरत अधूरी है। यहाँ चिकित्सक क्लाइंट को यह नहीं बताता है कि उसे क्या करना है। वो क्लाइंट की सुनता है और उसे यह महसूस कराता है कि उसके पास अपनी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए और उसके लिए अपने आप में विशेष परिवर्तन करने की शक्ति है। चौथा पॉइंट, क्लाइंट का लक्ष्य पूरा करने पर ध्यान देता है। कुछ लोग चिकित्सक के पास अपनी समस्या को दूर करने के लिए जाते हैं, पर कुछ लोग जाते हैं क्योंकि वो ज़्यादा सफल और ज़्यादा खुश होना चाहते हैं।
मानवतावादी मनोवैज्ञानिक अब्राहम मैस्लो ने कहा है कि आत्म साक्षात्कार सेल्फ एक्चुअलाइजेशन केवल एक इच्छा ही नहीं है, यह एक आवश्यकता है जो सभी मनुष्यों में एक आम बात है। सेल्फ एक्चुअलाइजेशन का अर्थ है बिकमिंग your best self, स्वयं का सर्वश्रेष्ठ बनना। मानवतावादी चिकित्सक यह स्वीकार करते हैं कि आत्मबोध सेल्फ एक्चुअलाइजेशन वह चीज़ है जिसे सभी को अपने लिए पूरा करना चाहिए। Everyone should accomplish for themselves. ये कुछ पॉइंट्स है जिसके थ्रू हम समझ सकते हैं कि मानवतावादी चिकित्सा क्या है। मानवतावादी चिकित्सा से जिन समस्याओं, बीमारियों या विकृतियों को ठीक किया जा सकता है वो हैं depression, panic disorder, anxiety, personality disorder, schizophrenia, addiction, relationship issues, family issues and personal development. अब हम आते हैं टेक्निक्स ऑफ ह्यूमैनिस्टिक थेरेपी। मानवतावादी चिकित्सक बनावटी तकनीकों के बजाय सकारात्मक दृष्टिकोण पर भरोसा करते हैं। ये चिकित्सक क्लाइंट के संघर्षों के समाधान खोजने में कुछ टेक्निक्स द्वारा सहायता करते हैं। वो टेक्निक्स हैं, पहला, ध्यान से सुनना। सक्रिय श्रवण तकनीकों का उपयोग करके चिकित्सक क्लाइंट को थेरेपी सेशंस में व्यस्त रखते हैं। वे दिखाते हैं कि वे बातों को सुन रहे हैं और चेहरे के भावों को समझ रहे हैं। अगर वे कहीं भी कोई बात को नहीं समझते हैं तो वो उसके बारे में और डिटेल में बताने को कहते हैं। वो क्लाइंट को यह भी बताते हैं कि वो क्या सुने हैं और क्या समझे हैं और ये भी पूछते हैं कि वो सही समझे हैं या नहीं। सक्रिय रूप से सुनने के अलावा मानवतावादी चिकित्सक गैर आलोचनात्मक, नॉन जजमेंटल होकर के भी सुनते हैं, क्योंकि मानवतावाद व्यक्ति को एक अच्छे व्यक्ति के रूप में पहचानता है। दूसरा टेक्निक है अज्यूमिंग you are good. मानवतावादी चिकित्सा इस धारणा के तहत काम करता है कि आप अच्छे हैं, आप किसी भी समस्या या चुनौतियों को दूर करने के लिए पर्याप्त हैं या उनके साथ स्वस्थ रूप से सामना करना सीख सकते हैं। इसमें मानसिक संघर्षों के अनुसार लेबल नहीं किया जाता है। तीसरा टेक्निक है acknowledging your power to decide, निर्णय लेने के लिए अपनी शक्ति को स्वीकार कराना। मानसिक स्वास्थ्य समस्या में व्यक्ति संकटों का सामना करने के लिए शक्तिहीन महसूस करता है। उसे यह लगता है कि राहत पाने के लिए किसी और व्यक्ति को या किसी परिस्थिति को बदलना होगा। मानवतावादी चिकित्सा यह स्वीकार करता है और व्यक्ति को किसी भी परिस्थिति में अपने ताकत का एहसास कराता है। वो यदि किसी और व्यक्ति को या परिस्थिति को बदल नहीं सकता है तो यह निर्णय ले सकता है कि उस परिस्थिति में या उस व्यक्ति के प्रति वो क्या प्रतिक्रिया देगा।
निर्णय लेने की यह शक्ति मानवतावादी चिकित्सा की एक नींव है। चौथा टेक्निक है treating you as a whole person. Client का एक पूर्ण व्यक्ति के रूप में इलाज। मानवतावादी चिकित्सा एक गेस्टाल्ट थेरेपी है, जिसमें यह क्लाइंट को संपूर्ण व्यक्ति के रूप में देखता है। एक ऐसा व्यक्ति जो प्रत्यक्षण करता है, विचार करता है, व्यवहार करता है, विश्वास करता है और उसकी कुछ विशिष्ट, कुछ स्पेसिफिक मानवीय ज़रूरतें होती हैं। क्लाइंट शारीरिक, मानसिक, भावनात्मक और आध्यात्मिक पहलुओं का एक संयोजन है जो उसकी समग्रता को बनाए रखता है। पांचवा टेक्निक है recognising the client as an individual. एक व्यक्ति के रूप में क्लाइंट को पहचानना। मानवतावादी चिकित्सा क्लाइंट को वर्गीकृत करने की कोशिश नहीं करता है या मानता है कि कोई भी दो व्यक्ति बिल्कुल समान नहीं होते हैं। अपनी विशेषताओं, अपनी यूनिकनेस का निर्माण करके व्यक्ति एक अच्छा मानव बन सकता है। क्लाइंट न केवल एक अद्वितीय, एक यूनिक व्यक्ति है, बल्कि अपनी समस्याओं को हल करने के लिए सबसे उपयुक्त है। सिक्स्थ टेक्निक है deals with issues in the here and now. वर्तमान में मुद्दों से निपटना। कुछ उपचार अतीत के मुद्दों को हल करने पर केंद्रित होते हैं, जैसे कि मनोविश्लेषणात्मक चिकित्सा। मानवतावादी चिकित्सा यहाँ और अब की समस्याओं से संबंधित है। क्लाइंट को वर्तमान में जो परेशानी रहती है, यह चिकित्सा उसका समाधान करता है। सातवां टेक्निक है आइडेंटिफाइंग क्लाइंट्स नीड। क्लाइंट की आवश्यकताओं की पहचान करना। मानवतावादी चिकित्सा चिकित्सा सत्र में यानी कि थेरेपी सेशंस में क्लाइंट को उसके जीवन की जो ज़रूरतें हैं उसके तह तक पहुंचाता है। चिकित्सक क्लाइंट से उसकी समस्याओं के बारे में बात करने के लिए प्रश्न पूछकर प्रेरित करता है तथा उन चुनौतियों के पीछे अधूरी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए भी प्रोत्साहित करता है। अपनी आवश्यकताओं को पहचानना हमेशा आसान नहीं होता है, लेकिन चिकित्सक क्लाइंट को अपनी मानसिक स्वास्थ्य के मुद्दों पर गहराई तक देखने के लिए के लिए प्रेरित कर सकता है, जब तक कि क्लाइंट आवश्यकताओं की पहचान नहीं कर लेता है। एट्थ टेक्निक है एक्सेप्टिंग द रिस्पॉन्सिबिलिटी. जिम्मेदारी स्वीकार करना। मानवतावादी परंपरा में सभी को अपनी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए अपनी जिम्मेदारी स्वीकार करनी चाहिए। जब व्यक्ति ऐसा करता है तो वह अपनी समस्याओं का समाधान ढूंढने के लिए अपने आप को मुक्त करता है। अपनी समस्याओं के लिए दूसरों को दोष देने के बजाय वह अपनी जिम्मेदारियों को पहचानता है, चाहे वह समस्या पैदा करने में हो या सकारात्मक तरीके से उस समस्या से नहीं निपटने के लिए हो।
आश्चर्य की बात यह है कि जब व्यक्ति अपनी ज़िम्मेदारी स्वीकार करता है तो समस्याओं के लिए अपनी प्रतिक्रियाओं पर नियंत्रण प्राप्त कर लेता है। नाइन्थ टेक्निक है फाइंडिंग सॉल्यूशंस, समाधान ढूंढना। मानवतावादी चिकित्सक यह नहीं बताता है कि अपनी समस्यात्मक परिस्थितियों में क्या करना है, क्योंकि वे यह समझते हैं कि वह क्लाइंट ही है जो अपने कृत्य, अपने किए गए कार्यों के परिणामों के साथ जीने वाला है। यह इसलिए भी है क्योंकि व्यक्ति खुद को किसी और से बेहतर जानता है और यह तय कर सकता है कि उसके लिए क्या सही है। मानवतावादी चिकित्सक अपनी व्यावसायिक सीमाओं के प्रति बहुत सजग होता है। इस चिकित्सा का उद्देश्य व्यक्ति को अपने समाधान खोजने में मदद करना है। इसलिए समाधानों की पेशकश करने के बजाय चिकित्सक ऐसे प्रश्न पूछता है जो व्यक्ति की रचनात्मक समस्या समाधान क्षमता, उसके क्रिएटिव प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटीज तक पहुँचने में उसकी मदद करता है। इन तथ्यों के अनुसार मानवतावादी चिकित्सा में रोगियों का उपचार किया जाता है। इसके अंतर्गत जिन चिकित्सा को मुख्य रूप से देखा जाता है वो है client centred therapy, Gestalt therapy, logotherapy and existential therapy. आज की चर्चा मैं यहीं समाप्त करती हूँ। अगर कोई प्रश्न हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में क्वेश्चन पूछ सकते हैं, मैं जवाब दूँगी। रेफरेंसेस है आधुनिक असामान्य मनोविज्ञान doctor Arun Kumar Singh and humanistic therapy definition and techniques by William Drake, www.betterhelp.com। धन्यवाद।